व्ली अल्लाव शेर की सवारी आज की हमारी जो वीडियो है वह है वली अल्लाव शेर की सवारी वली अल्लाव किसके लिए यूज किया गया है वह हम लोगों को यह वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा और इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और जो बैल आइकन है उसे प्रेस कीजिए वली का लफ्स विला से निकला है जिसका मतब मदद और नुसरत के हैं और वली अल्लाव से मुराद वो शक्स है कि जिसे अल्लाव की मदद हर दम हासिल रहती है जो अल्लाव का दोस्त होता है जिनके मुतलिक अल्लाव ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि उन्हें ना तो कोई खौफ ना ही कोई गम लाहक होता है और आज की वीडियो में हम सब ने कुछ ऐसे ऐलिया अल्लह का जिकर करना है कि जिन्हों ने अपनी जिन्दगियां अल्लह ताला के आगे सरंडर कर दी अपनी खायशات को अल्लह और उसके रसूल की मुहबत में फना कर दिया अपने आपको ल्लह के खौबात के ताबे कर लिया तो पिर अल्लह ने भी उने इस दुनिया में वो मुकाम و मरतबा अता उर्माया कि ना सिर्फ वो नसले इंसानी के दिलों पर बलके जंगली दरिंदों पर भी हुक्मरानी करते थे आपको बताएंगे कि कश्मीर में वो कौन से वली अल्लह थे कि जो शेर की सवारी फरमाया करते थे और उनके मजार पर आज भी शेर हाजरी देने आते हैं तथक्रा करेंगे उस वली का कि जिस पर खुनखार दिरिंदे ने हमला किया तो फिर क्या करामत देखने में आई और दास्तान सुनाएंगे आपको रसूललह सब्लाह लिह वाले बस्लम के एक आशिक वुलाम की कि जिसकी हिफाज़त पर शेर मामूर हो गए लेकिन दोस्तो आगे बढ़ने से पहले आप रड़ बटन पर क्लिक करके और बेल आईकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि ऐसी तारीखी मालूमाती और इसलामी वीडियो आपकी रोजमरा जिन्दगी में शामिल रहें दोस्तो शेख अबुल हसन का शुमार एहद कदीम के उन बुजरगाने दीन में होता है कि जिन्होंने अपनी जिन्दगियां अल्ला के लिए वक्फ कर छोड़ी थी आपके जमाने में मिसर पर एहमद बिन तलून की हकूमत थी वो एक ZALIM बाश्चा था रियाया पर जुम और सितम करता रहता और यहीं पर बस नहीं बलके उसके दोर में रियास्त में फहाशी और और्यानी और बेहयाई का दोर दोरा था एहमद बिन तलून की रिया उससे तंग तो बहुत थी मगर किसी में इतनी जुर्ट नहीं थी कि उसे उसके जुल्म के बारे में वार्निंग दे सके उसके सामने कलमा हक बुलंद कर सके लेकिन खवातिन उजरात अल्ला के दोस्तों को तो कोई डर और खौफ नहीं होता चुनाचे शेख अबुलहसन उसके सामने गए और उसे जल्मों सित्म से बाज आने की तल्कीन की एहमद बिन तलून को शेख अबुलहसन की एक हग कोई हर्गिस बसंद ना आई उसने सजा के तोर पर आपको भूके शेर के आगे डाल देने का फैसला सुना दिया उसकी हिदायत पर एक शेर को कई रोज तक भूका रखा गया और इसके अलावा शेहर भर में मनादी करवा दी गई कि एक बागी को सरे आम सजा दी जाएगी और उसे भूके शेर की आगे फैंक दिया जाएगा बादशाह के हुकम के मताबिक वक्ते मुकररा पर शेख अबुलहसन को उस मेदान में पहुचा दिया गया आसपास से बड़ी तदार में लोग भी ये मनजर देखने के लिए बहां पर आन पहुचे जिनमें शेख अबुलहसन के कई शागिर्थ भी मौजूद थे एक भूके शेर को जब उस पिंडाल में लाया गया तो वो हमला करने के लिए बेताब था चुनाचे बादशा के हुकम पर उसकी जंजीरें खूली गई तो वो फौरी तोर पर शेख अबुलहसन की जाने भागता हुआ आया मगर चश्म फलक ने ये नजारा देखा कि वो उनके करीब पहुंचर उनका जिसम सूमने लगा और फिर यू लगा के जैसे किसी गैबी कुवत ने उसे पीछे हटा दिया है और वो कुछ फासले पर जाकर अदब से बैठ गया मेदान में हर तरफ अल्लहु अक्बर की सदाएं बुलंद होने लगी बादशा से ये मनजर बरदाशना हुआ और वो वहां से उठकर चला गया शेख अबुलहसन को आजाद करने का हुकम सुना दिया गया जब उनके शागिर्दों तक पहुंचे और उनसे द्रयाफ्त किया कि जब शेर ने आप पर हमला किया था तो क्या आपको कोई खौफ महसूस हुआ था शेख अबुलहसन ने जवाब दिया कि अल्लह की कसम मुझे किसी कसम का खौफ महसूस नहीं हुआ था मैं उसक्त महद ये सूच रहा था कि इस दरिल्दे के कि मुझसे निकलने बले बली छाग से मैं नापाक तो नहीं हो जाओंगा कि मुझसे अल्लह और उसके रसूल की हम्दोस नहीं चूप जाएगी तो खौफ मुझा ऐसे होते हैं अज़र्स मुझे निस्पर पर नाज़ रखते हैं और फिर दुनिया की कोई शर्सन कुवत उनका बार भी का नहीं कर सकी ती इसी वज़र से उन्हें कोई डर बाती नहीं देहता आपके साथ हज़र्स स्थीना रज्य रखतलान जो कि रसूल्लह स्थीना के आजाजार करता गुलाम थे उनका एक बात क्या सुनाते हैं कि आप गुलाम के मुझे रसूल्लह स्थीना का नाम मुबारख सुनकर शेर ने पितना स्थीना के खम कर दिया और उस गुलाम की दूसरे दिन्दों से किस तरह रफाज़र माई थी इस मुझे का जिकर इमाम हाकें तिबरानी और गुखारी ने तारीख कबीर में रवायत किया है हज़त स्थीना नसलन भूमी थे वो बज़ाते खुद इस वाके के रावी हैं कहते हैं कि मैं समंदर में एक कष्टी पर सबार हुआ कि ऐ अबुल्भारिस मैं हजजूर अक्रम स्थीना नसलन का नाम हूँ तो उसने फौराँ अपना सर्खन कर दिया और अपने कंधे से मुझे इशारा किया और उस वक्त तक मेरी रहमाई करता रहा जब तक कि उसने मुझे सही राप पना डाल दिया फिर जब उसमें मुझे सही राप डाल दिया तो वहां से वो रुखसत हो गया अब बतिन उस्था दूसरा दूसरा दूसरी हदीस में ये बात कि कुछ यूँ प्यान हुआ है कि हजज़त के में मिदार प्यान करते हैं कि हजज़त सबीना रज़ता अन हो एक गफार रोन के अलाके में लशकर इस्लाम से पिछड़ गए या वो जिर रोन में कैद कर दिये गए वो वहां से भागे गए ताकि लशकर से दोबारा मिल सके कि अचानक उनका सामना एक शेर से हो गया उन्होंने उससे कहा एब बुहारिस मैं हजज़ूर एकरम से लशकर से पिछड़ चुड़ गाहूं यह सुनाना का कि शेर फॉरन दुम दूलाता हुआ उनकी तरफ आया और उनके पहनु में खड़ा हो गया जब भी वो किसी और दिरिंदे की आवास सुनता तो फॉरन वो शेर हजज़ सफीना रजिरा तला उनके के आगे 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 चलता और जब खत्रा टल जाता तो फिर से बाबाबे साथा उता हुड़ के पहने चलना शुरू कर देता वो इसी तरह उनके साथ चलता रहा यहां तक कि मुल्शकर में पहुँच गए और उसके बाद शेर वाप बापस लोड़ गया और दोस्तों आखिर में तथखरा करते हैं हजज़ सेद शेर अली शाह का कि जिनकी दरगा जमू कश्मीर के जिला पूँच के काउं शिने नेंडर में बाक्या है यह गाओं ने हुई हुँच भूलंदो बाला चूटियों खने जंगारात जर्जर के जिलाकों की बडूलत इद गिलाके में मशूर है और फिर अगर अगर इन जगों की निस्बत ऐसे एकराम से हो जो जो हो तो तक्वा कश्व को मालात में आला अला दर्ज़ पर फायस हो तो इन जगों की गद्रों मंजलत और भी भड़ जा रहे है अगर जाजा जाए कि आप शेर इस वारी की अक्ते थे इसी निस्बत से आप शेर अलिशा के नाम से मौसूम हो गए आप सेरों सेयाहत करते रहते और इस दोरान आप इसलाम की तर्वी जो अशार की करते रहे आप एक बलंद पाया भज़र रहे हैं और सारी अम उम इशक एदाही और शाय मुखद रसूल सलल्लाह लिए बाले अले सल्में में मदोश रहे आप तालिमात कल्ब लबाब, नसकशी, गोशा नशीनी, तवख वरवदा और सब्र रजाजा थी आप लोगों के साथ इखलाग, नर्ली और मुहस्त पेशाते थे और यही वो खूबियां और तालिमात थी जिनके सबब आप लोगों के दिनों पर मरानालिया किया करते थे बल्कि कहा जाता है कि आपका हुक्म जंगली ते रिंदों पर भी चलता है हदर्द शेर अलिशा से एक वाक्या मनसूब है कि आप शनेंग गाओं में मुकीन थे वहाँ कोई पर देसी कहीं से आ रहा रहा था और यहां पहुंचते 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 शाम हो गई राग के लिए उस पर देसी ने जगा तलब की उसके साथ एक गाओ भी थी आपके कहने पर उसने माल मुवेश्यों के कमरे में गाओ बांदी लेकिन वहाँ पर आपका पाल तुशेर भी मौझू था उसके जहन में अंदेशा आया कि कहीं यह शेर उसकी गाओ तो खाना जाए लेकिन फिर भी उसने वो गाओ वहाँ पर बांग दी मगर रात को उस अंदेशे के सबब वो उट गया तो उसने कजी मन देखा कि वो शेर गाओ को खा चुका था उसने सोचा कि वो सुबा उटकर शेर अलिशा से इस बारे में शिकायद करेगा लेकिन जब सुबा उसकी आंग खुली तो उसने देखा कि उसकी गाओ वही पर मौझू थी जब जब कि सेयर अलिशा अपने उस पाल तुशेर को मखातिब करते ये कह रहे थे कि मसाफरों और प्रदेशों के साथ ऐसा सलूप हर दिर नहीं आ जा जा जाता आप एक और करामत आज भी मौझू है कहते हैं कि आप उसी शेर की सवारी करते हुए जंब से चले ले आ रहे थे रास्ते में प्यास लगी तो अपने मुरीद को एक असा दिया और कहा कि पत्थर पर असा को प्याला में आपकी आफरी आराम का मतयिन हुई कहा जाता है कि आपके इंतकार के बाद आपके पाल उस शेरों को अजाद कर दिया गया लेकिन आज भी उन शेरों की नसले आपके दरबार पर आज़े दे दे हैं कुछर साकबल सोशली वीडिया पर ऐसी ही एक वीडियो वाइरल हुई थी जिसमें कुछ जंगली शेर एक दरगाह पर आते हैं और कुछ वक्त के लिए बहाँ पर प्याम करते हैं वगरना इनासिर में करामत का कोई नदर नहीं है बहराँ खवातिन अज़रात की फैसला हम आप पर छोटते हैं आप कमेंट सेक्शन में हमारी जरूर रहमाई कीजिएगा हम सब सब में आज कोशिश की कि कुछ ऐसे अल्लाह वालों पर तसक्रा किया जाए कि जो ना सिर्फ इंसानों बल्कि जंगी दिर्टों के दिलों पर भी हुकमरानी करते थे और ये तमाँ तरामाद दिखा का खवतिन अज़रात मकस्द ये नहीं है कि आपको हरान कर जाए बलकि महद इस वीडियो का मोटे पी ये था कि आपको इन आल्लाह वालों के जिन्दियों से कुछ तह्रीक मिलें आप और हम अपनी जिन्दियों पर एक नज़र डालें अपने अफ़ाल अपने अकवाल पर मिगाफ करें और जितनी जल जली मुम्किन हो सके कि तौबा सतफार करके अपने रब की राह की तरफ लोड़ चने ये याद रखिए कि तौबा करने का कोई भी नमाद देर से नहीं आता है बहुत से बुझगान दीन ऐसे भी घुजरे हैं जो अपने माजी में चोड़ याड़ देखेते हैं हों मगर अपने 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 लोड़ लोड़ ने उन्हें तौबा की तौफीग बक्षीशी और आप तक उनकी जिन्दियों के बारे में वाक्यात पहुंचाए जाए जाए अगर आप भी विजिए असासी करना चाहते हैं तो रड़ बटन प्लिक लिक करके और पर आइकान को प्रेस करके हमसे से सब्सक्राइब बन जाएए बहुत आप सब्सक्राइब अपना उर्यत के लोगों का ख्याल दखिए और हम सब सब के साथ जुड़े रखिए किसी का बुरा नहीं करते हैं हमेशा नेक रहा अपनाते हैं और नेक काम करते हैं तो उनको वली अल्ला बोलते हैं और हमारे भगवान अल्ला जब उनसे खुश होते हैं तो उनको बोल सकते हैं कि हम कुछ पावर्स आती है या सुपर नेच्वर पावर्स उनमें भी आ जाती जिससे कि वो लोग जैसे हम बोलते हमें कि बन्द में शक्ती है कुछ ना कुछ गता है। जिसे वो लोग ना की सिर्फ इंसानों के दिलों पर बलकी जानवर के दिलों पर भी राज करते हैं बहुत ही अच्छा था और इसमें जो उन्होंने फर्स्ट वाक्या मेंशन किया था जिसमें शेख अबुलहसन जिसको उन्होंने एक जगा पे डाल दिया था यहां और एक भूके शेर को जिन्हों है जिसेर को पॉपस लिए उन लोगों ने काफी जिन्हों तक भूका रखा था कि अगर वो भूका होगा तो ओविसली वो एक दम से उसको देख के उसके उपर अटैक करेगा बड़ देखो उस शेर ने उनको कुछ भी नहीं बोला मिन्स वो शेर उनके सामने विल्कुल आके बैट गया और उनको स्निफिन करने लगा और उसके बाद जब उससे उनसे पुछा गया शेर अबुलहसन जी से तो उन्होंने बोला कि मतलब वो यह उनके उपर अटैक यह कुछ हो तो वो नापाक ना हो जाए मिस देखो जो बंदा वाकी अपने दिल से अल्ला की रहा को फोलो करता है और वो हमेशा यह सोचता है कि मैं पाक साफ रहूं नो मैटर उसे अपनी जान की प्रवा नहीं थी वो शेर मुझे खा जाएगा पर जी बस मोर कंसर्ण की मै नापाक नहीं हो जाओं रिली वरी नाइस वीडियो और आप लोगों को अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर कीजिए अपने फ्रेंज के साथ में और कॉमेंट में मैंशन कीजिए कि नेक्स कौन सी वीडियो पर हम सब्सक्राइब और कि ले आप्सक्राइब और के सब्सक्राइब और कॉमेंट नेक्षास साथ और कीजए वीडियो जब्हगा नेक्षाइब और कीए जाई जएक्षास नेक्षास साथ साथ competing Deep UP Step 50 D